कामयाब लोग अपने फैसले से दुनिया बदल देते हैं, जबकि नाकामयाब लोग दुनिया के डर से अपने फैसले बदल देते हैं। Hello friends, math reasoning GK के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में general science के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज की क्लास।
आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, transfer of heat energy from a heater coil to the cooking vessel take place through the process of. Heater की कोयल से खाना पकाने के बर्तन तक ऊष्मा ऊर्जा का स्थानांतरण किस प्रक्रिया से होता है? तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा option C, radiation and convection के माध्यम से। इसमें देखिए दोस्तों, जो हीटर कोयल होती है वो हीट को रेडिएट करती है। उसके बाद में क्या होता है दोस्तों, जो बर्तन के अंदर पानी होता है उसके कन्वेक्शन के माध्यम से ये फूड तक हीट को ट्रांसफ़र करता है। अब देखिए दोस्तों, जो हीट ट्रांसफ़र है वो तीन प्रकार का होता है। एक होता है कंडक्शन, दूसरा होता है कन्वेक्शन, तीसरा होता है रेडिएशन। जो कंडक्शन होता है दोस्तों वो ठोस पदार्थों में हीट ट्रांसफ़र का एग्जाम्पल होता है, जहाँ पे जो कण होते हैं बिल्कुल पास पास होते हैं, यानी डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में होते हैं। और जो कन्वेक्शन है दोस्तों वो आमतौर पर लिक्विड और गैसों के अंदर हीट ट्रांसफ़र का प्रमुख रूप है। और देखिए दोस्तों, कन्वेक्शन वहाँ होता है जब लिक्विड पदार्थ और गैस पदार्थ के किन्हीं दो भागों के बीच में टेम्परेचर का डिफरेंस होता है और जो मॉलिक्यूल होता है उनके बीच में फिजिकल मूवमेंट होता है। तो देखिए दोस्तों, जो कंडक्शन और कन्वेक्शन है, यहाँ पे एक बात ध्यान देनी है, ये दोनों तभी होंगे जब वहाँ पे माध्यम की उपस्थिति होगी, यानी बिना माध्यम के कंडक्शन और कन्वेक्शन के माध्यम से हीट ट्रांसफर नहीं होता है। यानी मैं कह सकता हूँ निर्वात में कन्वेक्शन और कंडक्शन संभव नहीं है। ये भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है, इसको भी याद रखें। अब लास्ट है दोस्तों रेडिएशन। जो रेडिएशन है, हमको जो सूर्य से ऊर्जा मिलती है, सूर्य से जो हीट मिलती है, वो किसके माध्यम से मिलती है दोस्तों? रेडिएशन। जो रेडिएंट हीट एनर्जी है दोस्तों, उसका ट्रांसफर होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन के माध्यम से। और जो गर्म पदार्थ होते हैं दोस्तों वो क्या करते हैं कि इंफ्रारेड रेडिएशन का क्या करते हैं, उत्सर्जन करते हैं। और उसकी वजह से जो उसके पास में कोई वस्तु है जिसके ऊपर वो रेडिएशन जा रही है वो उसको अवशोषित करके गर्म हो जाएगी। यही कारण है दोस्तों जो radiant heat infrared transparent material होता है, जैसे हवा हो गई उसके गुजरती है और वहाँ से वो क्या करती है कि इंफ्रारेड अवशोषक पदार्थ होते हैं ना, उनको वो गर्म कर देती है। एक बात यहाँ पे ध्यान रखनी दोस्तों, ब्लैक सरफेस जो होती है वो इंफ्रारेड रेडिएशन की सबसे अच्छी उत्सर्जन होती है और उतनी अच्छी अवशोषक होती है। इसी कारण से सर्दियों में हम ब्लैक कपड़े पहनते हैं ताकि हमारी बॉडी का टेम्परेचर क्या रहता है, गर्म रहता है, क्योंकि ये उष्मा का अवशोषण कर लेता है। उसके बाद देखिए दोस्तों, सूर्य से निकलने वाली जो उष्मा है वो पृथ्वी पर रेडियंस एनर्जी के रूप में ही मिलती है। तो ये तो हो गया हीट ट्रांसफर के बारे में। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है what is the principle by which a cooling system in a motor car works. वह सिद्धांत क्या है जिसके द्वारा मोटर कार में कूलिंग सिस्टम या रेडिएटर काम करता है? तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों?
इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, कन्वेक्शन के सिद्धांत पर काम करता है। अब देखिए दोस्तों, मैंने भी आपको बताया था कन्वेक्शन क्या होता है। कन्वेक्शन लिक्विड और गैस के अंदर हीट ट्रांसफर का एक प्रकार है दोस्तों, और ये तभी होता है जब लिक्विड पदार्थों और गैसीय पदार्थ के किन्हीं दो भागों के बीच में टेम्परेचर डिफरेंस होता है, तब ये होता है। और फिजिकली मूवमेंट होना बहुत ज़रूरी है, लिक्विड और गैस उन्हीं को ये शामिल करता है। अब देखिए दोस्तों, जो कार का रेडिएटर होता है उसके अंदर क्या होता है कि जो एक कूलेंट होता है, शीतलक होता है, वो लिक्विड होता है, उसको क्या करते हैं कि एक ट्यूब के माध्यम से वो कंबशन इंजन के चारों तरफ घूमता है और उस वजह से क्या होता है, जो इंजन की हीट होती है उसको वो एब्जॉर्ब कर लेता है और इस वजह से वो शीतलक यानी कूलेंट क्या होता था, गर्म हो जाता है। वहाँ से कूलेंट दोस्तों क्या करता है, रेडिएटर की तरफ जाता है एक रबर की नली के माध्यम से, और रेडिएटर के अंदर दोस्तों जो सराउंडिंग एयर होती है वो ठंडी होती है, वो क्या करती है, उस हीट को एब्जॉर्ब कर लेती है और इस प्रकार से ये पूरा कूलिंग सिस्टम काम करता रहता है। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, कन्वेक्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है the temperature of water at the bottom of a waterfall is higher than that at top because, किसी झरने के तल पर पानी का तापमान शीर्ष की तुलना में अधिक होता है क्योंकि। तो फ्रेंड इसका क्या आंसर होगा? इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, जो गिरने वाला पानी है उसकी गतिज ऊर्जा गर्मी में परिवर्तित हो जाती है। इसके अंदर देखिए दोस्तों, जब पानी ऊपर से गिरता है तो उसकी जो ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी होती है दोस्तों, वो क्या हो जाती है, काइनेटिक एनर्जी के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। और जब ये तल पर गिरने वाला था, यानी उस टाइम ये पानी रेस्ट अवस्था में जा रहा होता है, उस टाइम काइनेटिक एनर्जी हीट के अंदर कन्वर्ट हो जाती है और इसी वजह से बॉटम पर जो पानी है वो शीर्ष की तुलना में अधिक गर्म होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है when water is heated from 0 degree Celsius to 10 degree Celsius its volume. जब पानी को 0 डिग्री सेल्सियस से 10 डिग्री सेल्सियस तक गर्म किया जाता है तब इसका आयतन। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, पहले आयतन घटेगा फिर बढ़ेगा। इसके अंदर देखिए दोस्तों, जब पानी को 0 डिग्री सेल्सियस से 10 डिग्री सेल्सियस तक हम गर्म करते हैं तो क्या होता है, उसका आयतन पहले घटता है उसके बाद बढ़ता है। इसका कारण यह है दोस्तों, जब पानी को हम 0 डिग्री सेल्सियस से गर्म करना शुरू करते हैं तो पानी का घनत्व बढ़ता है 4 डिग्री सेल्सियस तक आते आते, और 4 डिग्री सेल्सियस पर उसका घनत्व अधिकतम हो जाता है। तो जब घनत्व बढ़ता है तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, आयतन घटेगा और 4 डिग्री सेल्सियस पर पानी का आयतन सबसे कम हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, इसको हम जल का असंगत प्रसार कहते हैं और इसका अंदर क्या होता है कि हम टेम्परेचर को जब बढ़ाते हैं तो कायदे से तो आयतन बढ़ना चाहिए, लेकिन 0 से 4 डिग्री सेल्सियस तक आयतन घटता है, इसी को जल का असंगत प्रसार कहते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं फ्रेंड।
फ्रेंड्स, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास में बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। फ्रेंड्स, हमारे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें। ये क्वेश्चन कह रहा है लेड is soluble in, सीसा किस में घुलनशील है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन डी नाइट्रिक एसिड। इसके अंदर देखिए दोस्तों क्या होता है, जो लेड होता है और जो लिथार्ज होते हैं वो नाइट्रिक एसिड के अंदर बहुत ही अच्छे से डिजोल्व हो जाते हैं फ्रेंड। और दूसरी चीज़ ये है कि जो लेड के यानी सीसे के नाइट्रेट बनते हैं वो पानी के अंदर बहुत अच्छे से घुलनशील होते हैं। साथ ही फ्रेंड जो सीसा है वो एक प्रकार की यूनिक मेटल है, यानी अद्वितीय धातु है, जिसके क्लोराइड और सल्फेट होते हैं वो पानी के अंदर इजीली घुलनशील नहीं होते, यानी वो अघुलनशील होते हैं। इसलिए सीसे को घोलने के लिए हम हाइड्रोक्लोरिक और सल्फ्यूरिक एसिड को आदर्श विकल्प नहीं मानते, यानी हाइड्रोक्लोरिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड के अंदर सीसे को नहीं डिजोल्व किया जा सकता है। ये सिर्फ और सिर्फ HNO3 and nitric acid के अंदर ही घुलनशील है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है yellow colour of usual nitric acid is due to the presence of which one of the following. सामान्य नाइट्रिक एसिड का पीला रंग निम्नलिखित में से किस एक की उपस्थिति के कारण होता है? तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसका आंसर होगा option D nitrogen dioxide NO2। अब देखिए दोस्तों इसके अंदर जो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड होती है वो नाइट्रिक एसिड में घुली हुई रहती है और जो इसको पीला रंग प्रदान करती है और अधिक टेम्परेचर पर इसको लाल रंग भी प्रदान करती है। अब देखिए दोस्तों नाइट्रिक एसिड को कलरलेस करने के लिए यानी उसको कलरलेस बनाने के लिए हमें नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना होगा। और ये कैसे किया जाता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड होती है उसके बुलबुले एसिड के अंदर से पास किए जाते हैं, वहाँ इस वजह से नाइट्रोजन ऑक्साइड क्या होती है बाहर निकल जाती है और उसके बाद में नाइट्रिक एसिड बनाने के लिए उसका फिर से अगेन ऑक्सीकरण किया जाता है। तो ये दो चीज़ें याद रखना है, पीला रंग होता है नाइट्रोजन डाइऑक्साइड की वजह से और उसको कलरलेस बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड को गुजारा जाता है ताकि वो नाइट्रोजन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल दे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है oxygen discovered by whom, oxygen किसके द्वारा खोजा गया? Priestley, Bernard, Lavoisier, Cavendish. तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों? ऑप्शन ए ऑक्सीजन प्रिस्टले के द्वारा खोजा गया था। अब आगे देखिए दोस्तों जो ऑक्सीजन है वो प्रिस्टले के द्वारा खोजा गया था, हाइड्रोजन पेरोक्साइड को बर्नार्ड ने खोजा था और जो हाइड्रोजन है उसका नाम दिया था लेवोशियर ने और कैवेंडिश ने हाइड्रोजन की खोज की थी। ये चारों वेरी इंपॉर्टेंट है, इनको मैंने जानबूझकर चारों को ऑप्शन में सेट किया है क्योंकि एग्जाम में इनके बारे में कई बार पूछा गया है, तो ये आप अच्छे से याद रखिए। Priestley oxygen, Bernard hydrogen peroxide, Lavoisier ने हाइड्रोजन का नाम दिया था और कैवेंडिश ने हाइड्रोजन की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ये क्वेश्चन कह रहा है pairs of ribs found in man, मनुष्य में पसलियों के जोड़े पाए जाते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा दोस्तों, कितने जोड़े पाए जाते हैं? तो दोस्तों इसका आंसर का ऑप्शन है मनुष्य में 12 जोड़े पसलियों के पाए जाते हैं, यानी रिब्स पाए जाते हैं। अब आगे देखिए दोस्तों, जो मनुष्य के अंदर होता है वो 12 प्रकार के रिब्स पाए जाते हैं, जिनको 3 कैटेगरी में डिवाइड किया गया। जो 7 पसलियाँ होती है नंबर 1 to 7, वो क्या कहलाती है, वो सीधे स्टर्नम से जुड़ी रहती है, इनको सच्ची पसलियाँ यानी ट्रू रिब्स कहा जाता है। और 3 पसलियाँ होती है 8, 9 और 10, ये 7वीं पसली से जुड़ी होती है, ये किसी भी स्टर्नम से नहीं जुड़ी जाती है। और ये क्या करती है, जो रिब होती है उसके कोस्टल कार्टिलेज से कनेक्ट होती है और इनको फॉल्स रिब्स यानी झूठी पसलियाँ कहा जाता है। और तीसरी होती है दोस्तों जिनको 11वीं और 12वीं पसली कहते हैं, इनको हम फ्लोटिंग पसलियाँ कहते हैं यानी फ्लोटिंग रिब्स कहते हैं, जो क्या करती है हमारे पीठ में यानी हमारे बैक में कशेरुक यानी वर्टिब्री से कनेक्ट होता है। तो 12 पेयर रिब्स के होते हैं, 3 प्रकार के होते हैं, ट्रू, फॉल्स और फ्लोटिंग। ट्रू 7 होती है, 3 होती है फॉल्स रिब्स और 2 होती है फ्लोटिंग रिब्स। तो ये आपको याद रखने हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है function of velamen is, velamen का कार्य है। तो इसका आंसर क्या होगा फ्रेंड? इसका आंसर होगा ऑप्शन बी, वेलामन का कार्य है एब्जॉर्प्शन ऑफ मॉइस्चर। अब देखिए दोस्तों वेलामन क्या है। देखिए फ्रेंड, एक एपीफाइटिक ऑर्किड की एरियल जड़ों के मोटी स्पंजी एपिडर्मिस जो वातावरण से पानी अवशोषित करती है वेलामन कहलाती है। देखिए फ्रेंड, वेलामन एक स्पंजी मल्टीपल एपिडर्मिस है जो एक एपीफाइटिक या सेमी एपीफाइटिक पौधों की जड़ों को शामिल करता है, जैसे कि ऑर्किड हो गया या क्लिनिया प्रजाति के पौधे हो गए, उनके अंदर वेलामन पाया जाता है। एक ऑर्किड का जो वेलामेन है वो एरियल रूट के सफ़ेद या ग्रे कवर होते हैं दोस्तों, और इनके अंदर कई कोशिकीय परतें पाई जाती है जो मोटी है और वायुमंडलीय नमी यानी एटमॉस्फेरिक मॉइस्चर और पोषक तत्वों को अवशोषित करने में ये सक्षम होती है। तो मूल रूप से वेलामन का फंक्शन क्या है दोस्तों? एब्जॉर्प्शन ऑफ मॉइस्चर यानी वायुमंडलीय नमी को अवशोषित करना। ये तो था वेलामन के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ये क्वेश्चन कह रहा है coagulation of blood in the vessel is prevented during normal condition by. रक्त वाहिकाओं में रक्त का थक्का सामान्य स्थिति के दौरान किसके द्वारा रोका जाता है? तो इसका आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन सी, हेपेरिन प्रोटीन के द्वारा। अब देखिए दोस्तों हेपेरिन क्या होता है। हेपेरिन लीवर के अंदर निर्मित हमारे शरीर का एक नेचुरल एंटीकोगुलेंट है, यानी एक प्राकृतिक एंटीकोगुलेंट है। ये आमतौर पर रक्त स्ट्रीम के माध्यम से यानी ब्लड स्ट्रीम के माध्यम से परिचालित होता है और ये सामान्य परिसंचरण यानी सर्कुलेशन के दौरान नसों और धमनियों में रक्त का थक्का बनने से रोकता है, यानी हमारी नसों और धमनियों में ब्लड का कोगुलेशन होने से हेपेरिन रोकता है। अब आगे देखिए दोस्तों, जो फाइब्रोनोजन है ये रक्त में पाया जाने वाला एक विशेष प्रकार का प्रोटीन या ये कह दो क्लोटिंग फैक्टर होता है, जब एक रक्तवाहिका इंजर्ड होती है यानी घायल होती है, तब थ्रोम्बिन नाम का एक दूसरा क्लोटिंग फैक्टर एक्टिवेट हो जाता है और ये थ्रोम्बिन क्या करता है कि जो फाइब्रिनोजन है उसको फाइब्रिन के अंदर कन्वर्ट कर देता है और रक्त का थक्का बन जाता है। तो हमारे शरीर में जो चोट लगने के बाद रक्त का थक्का बनता है उसकी प्रक्रिया मैंने आपको समझा दी। अब देखिए दोस्तों, यदि आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना ना भूलें और साथ ही आप यदि चैनल पर अभी तक नए हो और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लो और पास में बेल आइकन को प्रेस कर ले। नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद।